नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar G S S two Vastu के फाउंडर, आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं एक बार फिर से मैं अपने चैनल पर। आज का जो विषय है वो भी हम विदेश यात्रा या विदेश में सेटलमेंट के बारे में ही चर्चा करेंगे। हमने पिछले वीडियो में भी विदेश यात्रा और विदेश के सेटलमेंट के बारे में चर्चा की थी। यदि आप हमारे चैनल में दोस्तों नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ में जो आपको बेल का बटन है उसे दबाना कदापि ना भूलें। उससे क्या होगी कि आपकी नोटिफिकेशंस ऑन हो जाया करेगी और हमारे आने वाले वीडियो आपको समय पर मिल जाया करेगी। साथ में दोस्तों हमने कुंडली मिलान के विषय में भी कुछ वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर डाला हुआ है, कृपया आप उसे देखें। और यदि किसी भी जातक को, किसी भी माता पिता परिवार वाले को, परिजनों को यदि कुंडली मिलाने के संबंधित कुछ भी सवाल यदि आपको मुझसे पूछना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। साथ में दोस्तों मैं कुंडली का अध्ययन भी करता हूँ, विश्लेषण भी करता हूँ और सटीक जो प्रिडिक्शंस है वो मैं बताता हूँ आपको कि यदि आपकी कोई भी इवेंट, यदि आप चाहे शादी के बारे में जानना चाहते हैं, चाहे आप नौकरी के बारे में जानना चाहते हैं, चाहे आप विदेश में यात्रा या विदेश सेटलमेंट के बारे में जानना चाहते हैं, संतान उत्पत्ति के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। मैं अपना नंबर इस वीडियो में बराबर देता रहूँगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं विदेश सेटलमेंट, विदेश यात्रा। हमने कुछ सूत्र पिछले वीडियो में बताया था और कुछ सूत्र, महत्वपूर्ण सूत्र इस वीडियो में भी मैं आपको साझा करूंगा। विदेश यात्रा या विदेश सेटलमेंट का जो भी योग है, बहुत सारे इसके योग बनते हैं, बहुत सारे इसकी स्थितियां बनती हैं, परिस्थितियां बनती हैं। हम लोग ग्रह को देखते हैं, हम लोग भाव को देखते हैं, उसके अनुसार हम लोग ये बताने में सक्षम रहते हैं कि ये क्या ये व्यक्ति विदेश जाएगा या नहीं जाएगा, जाएगा तो कब जाएगा और किस लिए जाएगा। एजुकेशन के लिए जाएगा, हायर एजुकेशन के लिए जाएगा, नौकरी करने के लिए जाएगा, व्यापार करने के लिए जाएगा, या धार्मिक संसाधन संस्था के अनुसार वहां जाएगा विदेश में। बहुत सारे कारण होते हैं। हम लोग जानते हैं कि हमारे काल पुरुष कुंडली में बारह घर होते हैं और सभी घर का अपना एक महत्व होता है दोस्तों। जनरली हम लोग विदेश यात्रा या विदेश में सेटलमेंट चंद्रमा को देखते हैं, क्या कि चंद्रमा हमारे विदेश यात्रा का नैसर्गिक कारक माना गया है।
साथ में हम लोग बारहवें घर को देखते हैं, बारहवां घर हमारे विदेश के सेटलमेंट को बताता है दोस्तों। साथ में हम लोग घरों को देखते हैं, जैसे दूसरा घर वो हमारे धन को बताता है, धन का घर हो गया। चौथा घर ये हमारी माता का, हमारी मातृभूमि का घर हो गया, हमारे सुख का घर हो गया। सातवां घर हमारे पार्टनर का, हमारे व्यापार का घर होता है। दसवां घर हमारे आजीविका का घर होता है दोस्तों, कर्म का घर होता है। तो यह हम कुछ सूत्र आपके साथ शेयर करेंगे और एक कुंडली भी मैं लगाऊंगा जिससे आप अच्छी तरह समझ सके कि, कि क्या आपकी कुंडली में भी ऐसे योग बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। जैसे हम आज बात करेंगे दसवें घर का बारहवें घर से संबंध। दूसरी हम बात करेंगे चौथा घर जो हमारे विदेश यात्रा का, हमारे विदेश सेटलमेंट का बहुत ही महत्वपूर्ण घर होता है कि चौथा घर से अपने मातृभूमि को देखते हैं, अपने जन्म स्थान को देखते हैं, उसका संबंध बारहवें घर से बन रहा है कि नहीं बन रहा है। और साथ में हम लोग राकेश को देखेंगे, सेपरेटिव ग्रह को देखेंगे। ये हमारे सेपरेशंस को बताता है, हमारे घर से दूर को बताता है, हमारे परिवार से दूर को बताता है। एक बार फिर से मैं कहना चाहूंगा, यदि आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए दोस्तों। सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसे नहीं लगते हैं। नीचे जो लाल बटन दिया हुआ वो सब्सक्राइब का है, उसे दबाते ही एक घंटी आपको देखेगी, उसे भी आप क्लिक कर दीजिए तो नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगा। साथ में यदि आपको अपनी कुंडली का किसी प्रकार से भी विश्लेषण अध्ययन करवाना हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम बात करते हैं, एक कुंडली हम लगाते हैं और साथ में मैं ये कहना चाहूंगा दोस्तों कि आप लोग भी अपनी अपनी कुंडलियां खोल के रखें, अपनी अपनी कुंडलियां को कहीं कागज पर नोट कर लें और उससे मैच करें। जो मैं बता रहा हूं क्या आपके कुंडली में भी वो योग बता रहे हैं, वो परिस्थिति बता रही है, वो ग्रह बता रहे हैं। तो हमें क्या देखना है कुंडली में? हमें देखना बारहवें घर को देखना है दोस्तों। बारहवां घर हमारे व्यय का घर होता है, हमारा जेल का भी घर कहलाता है, हमारे अस्पताल का घर कहलाता है, हमारे विदेश में बसने का भी घर बारहवां घर ही कहलाता है दोस्तों। यदि पांचवें का संबंध बारहवें से हो जाए तो वैसे व्यक्ति पढ़ाई लिखाई करने के लिए विदेश जाएंगे। यदि नौवें का संबंध बारहवें से हो जाता तो वैसे व्यक्ति हायर एजुकेशन के लिए विदेश जाएंगे या तीर्थ यात्रा करने के लिए विदेश जाएंगे। उसी प्रकार यदि सातवें का संबंध यदि दस बारहवें से हो जाता है तो शादी के बाद विदेश जाएंगे दोस्तों। यह एक कुंडली आपको आ रही होगी, साथ में नवांश कुंडली भी मैं लगाया हुआ हूं दोस्तों। ये हमारे एक परिचित है आशीष जी, जो विदेश में रहते हैं दोस्तों। वर्तमान समय में आशीष जी विदेश में स्थित एक अच्छे व्यापारी के नाम से जाने जाते हैं दोस्तों। इन्हें बचपन से ही विदेश में पढ़ाई लिखाई कर वहीं अपना व्यापार कर अपनी आजीविका का स्थान बना लिया।
तो ये देख सकते हैं कि सिग्न लगन की कुंडली है दोस्तों। हम लोग पहले लग्न के बात कर लेते हैं कि लग्न यदि मेरी मजबूत होगी, हमारी इच्छा मजबूत होगी दोस्तों, हम कैपेबल होंगे कहीं कुछ काम करने के लिए, कुछ सोचने के लिए, कहीं जाने के लिए। तो लग्न में देखिए कोई पाप ग्रह बैठे हुए हैं? जी नहीं बैठे हुए हैं लग्न में। कोई पाप ग्रह से दृष्ट है तो आप देखिएगा कोई पाप ग्रह से भी दृष्ट नहीं है लग्न। तो हम कह सकते हैं कि लग्न हमारा जो है मजबूत है। लग्नेश, लग्न कौन हुए? सिंह लग्न है, उसके स्वामी सूर्य। लग्नेश की क्या स्थिति है? तो लग्नेश आप देख सकते हैं आपको दूसरे घर में विराजमान है, साथ में उनके गुरु और शनि भी हैं। तो कह सकते हैं कि गुरु के बैठने से उसमें सात्विकता आती है, लेकिन शनि के बैठने से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों। तो लग्नेश थोड़ा सा कमजोर है, लेकिन लग्नेश सूर्य हैं, उनमें इतना तेज भरा हुआ, इतना प्रकाश है कि वो सारे बुराइयों को खत्म कर देते अपने प्रकाश से, अपने ऊर्जामान शक्ति से खत्म कर देते हैं। अब चलिए हम लोग यहाँ देखते हैं सबसे पहली बात चंद्रमा के लिए दोस्तों। चंद्रमा के लिए हमको विदेश यात्रा में यदि जाना है तो हमें चंद्रमा देखना है। चंद्रमा हमारे विदेश यात्रा का नैसर्गिक कारक कहलाता है। साथ में बारहवें घर को देखना है, साथ में हमें हर भाव को देखना, उसके स्वामी को देखना वो कहाँ बैठे हुए हैं। तो हम जैसे बता सकते हैं कि दूसरा घर धन का घर होता है दोस्तों, चौथा घर आपको सुख का घर होता है, सातवां घर आपको पार्टनर का व्यापार का घर होता है और आपको दसवां घर आजीविका का घर होता है। दूसरे घर के जो कारक ग्रह हो जाते हैं वो गुरु होते हैं दोस्तों। चौथे घर के सुख चंद्र होते हैं, सातवें घर के शुक्र होते हैं, दसवें घर के शनि होते हैं। सजी शनि हमारे आजीविका के कारक हैं दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे दसवें बारहवें घर। आप इस कुंडली में, लग्न की कुंडली में देख सकते हैं दोस्तों, दसवें नंबर में, दसवां नंबर हमारा, दसवां भाव हमारा कर्म का भाव होता है, हमारे आजीविका का भाव होता है। तो दो नंबर लिखा हुआ अर्थात ये हमारे वृषभ राशि कहलाती है। इसके स्वामी कौन हो गए? शुक्र हो गए। देखिए वो कहाँ बैठे हुए हैं, वो बारहवें घर में जाके विराजमान है दोस्तों। अब बारहवें घर को देखिए, बारहवां घर क्या है आपको? कर्क राशि है, उसके स्वामी चंद्रमा होते हैं। वो कहाँ बैठे हुए हैं? वो देखिए दसम भाव में बैठे हुए हैं, दूसरी नंबर की राशि में बैठे हुए हैं। चंद्रमा यहाँ उच्च के भी कहलाते हैं। तो ये ऐसे जातक विदेश जाएंगे दोस्तों, विदेश में जाके इनकी जो भी आजीविका है वहां करेंगे और वहां की नागरिकता भी पाएंगे दोस्तों। उसी प्रकार यदि आप चौथे घर को देखिए तो चंद्रमा अपनी सप्तमी दृष्टि से चौथे घर को देख रहे हैं दोस्तों।
प्लस आपको देखिएगा कि चौथे घर का राशि कौन सा हो गया, वृषभ राशि, वृश्चिक राशि हो गया। तो स्वामी कौन गए, मंगल हो गए। मंगल को आप देखिए दोस्तों, यदि वो अपनी आठवीं दृष्टि से वो चंद्रमा को भी देख रहे हैं, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये व्यक्ति विदेश जाएगा, विदेश में पढ़ाई लिखाई करेगा, विदेश में ही बस जाएगा, क्योंकि अधिकांशतः ग्रह चंद्रमा को देख रहे हैं और चंद्रमा क्या है, बारहवें घर का स्वामी है दोस्तों। आप देख सकते हैं दूसरे घर में गुरु बैठे हुए हैं, वो भी अपनी नौवीं दृष्टि से चंद्रमा को देख रहे हैं, अर्थात दसवें भाव को देख रहे हैं, आजीविका को देख रहे हैं, तो उनका आजीविका वहां चलते रहेगा, किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। और हमने साथ में कहा था राकेश को देखना बहुत जरूरी है। राकेश अर्थात राहु केतु शनि, ये हमारे सेपरेटिव प्लेनेट होते हैं, ग्रह होते हैं, ये हमारे सेपरेट करते हैं हमारी मातृभूमि से, हमारे देश से, हमारे परिवार से। तो यह हम देख सकते हैं कि बारहवें घर में दोस्तों राहु खुद बैठा हुआ है शुक्र के साथ चंद्रमा की राशि में। साथ में आप यदि अब राहु को देखिएगा तो राहु अपनी पंचम दृष्टि से सुख भाव, मातृभाव को देख रहा है, मातृभूमि को देख रहा है, मतलब वहां से हमको सेपरेशन करवा रहा है दोस्तों, पृथक करवा रहा है। उसी प्रकार यदि आप शनि को देखिएगा, शनि अपनी तीसरी दृष्टि से दोस्तों चौथे घर को देख रहा है, माता घर को, मातृभूमि को देख रहा है, अपने सुख के स्थान को देख रहा है, अर्थात वो भी सेपरेशन का काम कर रहा है कि जातक जब एक बार अपने घर से निकल जाएगा तो दोबारा कभी लौट के नहीं आएगा। दो दो सेपरेशन ग्रह उसे देख रहे हैं अब। साथ में दोस्तों मैं ये आपको ये कहना चाहता हूं कि आप अपनी कुंडली में यही देखिए, बारहवें घर को देखिए, बारहवें घर में कौन सी राशि है, उसके स्वामी कहाँ बैठे हुए हैं, उनका संबंध किस भाव से, किस भाव के स्वामी से बन रहा है। यदि वो संबंध चाहे वो युति हो चाहे वो दृष्टि हो, यदि बली है तो वैसे जातक अवश्य जाएंगे विदेश। और किस कार्य के लिए जाएंगे आप उस घर से देख सकते हैं। दूसरे घर से संबंध बारहवें का बन रहा है तो धन प्राप्ति करने के लिए विदेश जाएंगे। आपको चौथे घर से यदि बारहवें घर का संबंध बन रहा है तो वो आपको सुख सुविधा, घर, भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन इत्यादि के लिए विदेश जाएंगे। पांचवें घर से यदि बारहवें का संबंध बन रहा है तो वो अपने पढ़ाई लिखाई के लिए विदेश जाएंगे। सातवें घर से यदि संबंध बन रहा है तो वो पार्टनर शादी करके विदेश जाएंगे या विदेश गए हैं वहीं पर शादी भी विदेशी व्यक्ति से करेंगे। नौवें घर से उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाएंगे। दसवें घर से अपनी नौकरी के लिए, अपने कर्म के लिए, अपनी आजीविका के लिए विदेश जाएंगे। चंद्रमा का तो हमें देखना बहुत ही जरूरी पड़ता है, क्या चंद्रमा हमारे विदेश के नैसर्गिक कारक होते हैं दोस्तों। हमें आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। यदि अच्छी लगे तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में लाइक और शेयर करना कदापि ना भूलें दोस्तों। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।